Hello guys and welcome back to the next video of Little Scholars, where future lies in your own abilities. Friends, हम बना रहे हैं class 11 के लिए हमारा vector का अगला वीडियो, ठीक है। प्रीवियस वीडियो के अंदर हम लोगों ने कुछ न्यूमेरिकल्स को सॉल्व किया। आपने देखा कि हम लोगों ने लगभग 6 से 8 न्यूमेरिकल्स को सोल्यूशन किया, सॉल्व किया, और वो सारे के सारे न्यूमेरिकल्स बेस्ड थे टॉपिक के ऊपर, that is what addition of vectors, addition of vectors by the triangle law and addition of vectors by the parallelogram law. ये कहानी हुई थी पिछली वीडियो की। इस वीडियो के अंदर हम लेके आए हैं आपके लिए multiplication of vectors, ठीक है। addition हो गया, जोड़ना हो गया, घटाना हो गया, सारा काम हो गया। अब बात आती है कि क्या मैं vectors को मल्टीप्लाई भी कर सकता हूं क्या, ठीक है। हमने vectors पढ़ा, हमने कंपोनेंट्स पढ़े, हमने सारी चीज पढ़ी। हमने पढ़ा कि भाई resolution of vector होता है, vector को रिजॉल्व किया जाता है, सारी चीजें होती हैं। ये हम लोगों ने अभी तक की वीडियो के अंदर पढ़ा था, ठीक है। अब आज की वीडियो हमारा फोकस रहेगा प्रोडक्ट ऑफ vectors, कि हम vectors का प्रोडक्ट कैसे करते हैं। बात इतनी सी है कि क्या मैं vectors को मल्टीप्लाई कर सकता हूं क्या, ठीक है, राइट। तो दोस्तों टॉपिक स्टार्ट करने से पहले, प्रोडक्ट ऑफ vectors स्टार्ट करने से पहले, हमारा टेंथ क्लास के वीडियोस हमारे चैनल पे चल रहे हैं। ट्वेल्थ क्लास के टॉपिक्स हमने चैप्टर नंबर टू चालू किया था। चैप्टर नंबर टू के अंदर हमने प्रीवियस वीडियो न्यूमेरिकल्स के ऊपर डाला, टॉपिक्स के ऊपर डाला, ठीक है, राइट। और इसके अलावा राइट हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, ठीक है, नंबर फ्लैश हो रहा है, you can connect in the group. Doubts हैं किसी भी तरीके के, आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो हम लोग ज्यादा विलंब नहीं करते हैं और चलते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। ये रहा आज का टॉपिक। तो दोस्तों हम आ गए हैं आज के टॉपिक के ऊपर, जहां पर मुझे प्रोडक्ट ऑफ vectors को पढ़ना है। पहली बात तो क्या मैं मल्टीप्लाई कर सकता हूं क्या? हां जी, मैं मल्टीप्लाई कर सकता हूं, ठीक है। लेकिन, लेकिन बात आती है कि multiplication of vector दो अलग तरीके से किया जाता है। अभी तक मैंने पढ़ा था कि भाई मल्टीप्लिकेशन जोड़ते समय मैं किलोग्राम को किलोग्राम में जोड़ूंगा, मीटर को मीटर से जोड़ूंगा, मीटर को सेंटीमीटर से नहीं जोड़ सकता। और अगर मुझे मल्टीप्लिकेशन भी करना है तो मुझे मल्टीप्लिकेशन भी इसी प्रोसेस में करना पड़ेगा, ठीक है, राइट। कुछ कहानी हमने ऐसी पढ़ी थी, लेकिन भाई अलग है, vectors है, कहानी अलग आती है। तो जब कुछ अलग है, इसका जोड़ अलग है, इसका घटाना अलग है, तो फिर इसमें मल्टीप्लिकेशन करने का भी तो अलग तरीका होना चाहिए।
होना चाहिए नहीं होना चाहिए? हाँ भाई होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहां पर मल्टीप्लीकेशन ऑफ vectors हम दो तरीके से करेंगे। पहला मल्टीप्लीकेशन ऑफ vector सिंपल जैसे किया जाता है वैसे ही करूंगा, ठीक है। X will be multiplied by x and y will be multiplied by y। लेकिन अगर मैं x को y से मल्टीप्लाई करूं क्या वैलिड होगा? Vectors है सब कुछ वैलिड होगा, सीबीएसई है सब कुछ हो सकता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का रिडक्शन हो सकता है, <laughs> ठीक है ना। तो अगर ये vectors का चैप्टर है तो यहां पर आप x को y से मल्टीप्लाई कर सकते हो क्योंकि vector है ये, ठीक है ना, राइट। तो हमारे पास दो तरीके का मल्टीप्लीकेशन ऑफ vectors है, राइट। तो हमारा टॉपिक है प्रोडक्ट ऑफ vectors, ठीक है। हम लोग यहां पर vectors का प्रोडक्ट कर रहे हैं और प्रोडक्ट ऑफ vectors दो तरीके से किया जा सकता है। पहला होता है Scalar product, Scalar product, ठीक है। आपको कुछ हद तक, आपको कुछ हद तक ये, अ, टॉपिक ही आंसर बता रहा होगा, ठीक है ना। One is scalar product and one is vector product, ठीक है। अब हम जानते हैं भाई स्केलर का एक और नाम दिया गया, that is also known as DOT, dot product, DOT, यानी कि जब आप स्केलर क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करोगे तो आप उन दोनों के बीच फुल स्टॉप डॉट लगा दोगे छोटा सा। And the second one vector product is also known as cross product. और जब आप दो, अ, vector क्वांटिटीज को, सिंपल vector तो इसमें भी मल्टीप्लाई कर रहा हूं बेटा मैं, बट जब मैं vector product परफॉर्म करूंगा तो उस समय मैं क्रॉस लगाऊंगा। अब बात आती है, बोले सर डिफरेंस क्या है? मैंने कहा ना, when we multiply x by x that is simple. तो इस Scalar product का जो आंसर है दैट इज स्केलर, ठीक है, दैट हैज ओनली मैग्नीट्यूड, इसके पास सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड आने वाला है। और जब स्केलर हम आज तक पढ़ते आए हैं तो इसका सिंपल मल्टीप्लीकेशन होगा, x will be multiplied by x, y will be multiplied by y, ठीक है, राइट। अगर आपने कोशिश किया कि आप x को y से मल्टीप्लाई कर दो, then you are getting zero as the answer, then you are getting zero as the answer, ठीक है। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि आपको आंसर के अंदर सीधा सीधा जीरो मिल जाएगा, ठीक है। अब यहां पर x का इंडिकेशन किसके साथ है, y का इंडिकेशन किसके साथ है, वो बात करूंगा, ठीक है। Vector product, क्रॉस प्रोडक्ट भी कहा जाता है। इसके अंदर आपको, अ, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन का भी खेल रहेगा, ठीक है ना, राइट। मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन का भी खेल रहेगा और आप इसको नॉर्मल x इंटू एक्स नहीं परफॉर्म करोगे, ठीक है। You will performing X into Y and you are getting Z as the direction, Z as the direction. ठीक है, आप x इंटू वाई करोगे और आपके पास z डायरेक्शन में आएगा, ठीक है ना, राइट। बहुत सिंपल सी कहानी है। x into x is 1 in case of scalar, but x into x is 0 in case of vector. तो अगर आपने vector के अंदर x मल्टीप्लाई बाय x कर दिया, then you are getting 0 as the answer. ठीक है, राइट, ठीक है ना। तो आपने एक को दो से मल्टीप्लाई किया और तीन के डायरेक्शन में आंसर आ रहा है, वो vector product है। और आपने जहां पर एक को एक से मल्टीप्लाई किया, यू आर गेटिंग आंसर। ठीक है, तो this is the difference between scalar product and vector product. ठीक है, राइट। अगेन चलिए अब हम आज की वीडियो के अंदर आपको Scalar Product की कहानी के ऊपर लेके जाते हैं, that what actually is the scalar product. आइए हम Scalar Product देखते हैं सबसे पहले। तो Scalar Product क्या होता है? Scalar Product जिसको हम लोग डॉट भी बोलते हैं, डॉट प्रोडक्ट भी कहा जाता है। ठीक है, Scalar Product का स्टेटमेंट पहले मैं फिगर बनाऊंगा, फिर आपको स्टेटमेंट के ऊपर लेके जाऊंगा। ठीक है, हमारे हिसाब से अगर मैंने एक ए vector लिया, ठीक है, कोई डायरेक्शन है, ठीक है, राइट है ना, और एक और vector लिया बी जिसका कोई और डायरेक्शन है, and both the vectors are inclined at an angle theta. तो अगर मुझे इन दोनों vectors को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो यानी कि अगर मुझे इन दोनों vectors का Scalar Product फाइंड आउट करना है, ठीक है, तो what is the scalar product of vectors A and vector B when they are inclined at an angle theta? So the scalar product of vector A and vector B says that the product of A dot B, A dot B, see I have using dot here, A dot B is equal to magnitude of A vector into magnitude of B vector and the cosine of angle between them, ठीक है, and the cosine of angle between them, यानी कि A vector dot B vector is equals to A B, क्योंकि ये तो मैग्नीट्यूड्स हैं सिंपल, into cos theta, ठीक है, राइट। तो this is what the vector scalar product of two vector. This is symbol, symbol of dot, ठीक है, this is symbol of dot and this A and B are magnitudes of vector, ठीक है ना, these are basically the magnitudes of vector. So what is the dot product of two vectors? A dot B is equals to magnitude of both the vectors and cosine of angle between them. That is simple. That is simply the definition of both the vectors. I'll just point it out with the definition. ठीक है ना, मैं आपको definition बताता हूं. So the scalar product, scalar product of two vectors is equal to is equal to the magnitude the magnitude of both the vectors and the cosine of angle between them, angle between them. That means we are calculating on the basis of the angle theta between both the vectors. So अब कोई मुझे अगर बोलता है sir you have to find out the angle between two vectors, तो then simply what will we do, cos theta is equals to, uh, a vector dot b vector upon mo-, modulus of a vector upon modulus of b vector, or we can say the magnitude of a vector and b vector. This can also be written like this, cos theta, or we can say theta is equals to cos inverse, ठीक है, cos inverse of a vector dot b vector upon AB. AB simply represent the magnitude of both the vectors. AB simply represent the magnitude of both the vectors. ठीक है, right? Okay. Now, uh, another way to represent a vector, another way to represent the scalar product. ठीक है, एक और तरीका जहां पर हम Scalar Product, जहां से हम Scalar Product को डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। अब ये भाई vector है और इसने कहा है कि मैं सीधे-सीधे नहीं चलूंगा, मैं सीधे-सीधे नहीं चलने वाला, मैं टेढ़ा चलूंगा। तो हर चीज को दो भाषाओं में डिफाइन करो। हमने कहा ठीक है, आप एक काम करो, इस प्रीवियस फिगर को ही देखो। मैंने कहा इस प्रीवियस फिगर को ही देखो, मैं सिर्फ बी vector बनाता हूं और बी vector के कंपोनेंट्स को रिजॉल्व करता हूं। आओ, है ना, I'll just draw a B vector. मैंने ये B vector लिया, अभी मैंने A vector को हिडन कर दिया। A vector is at its place, वही हॉरिजॉन्टल है, ठीक है ना, वहीं पर है, बट मैं B के कंपोनेंट्स को रिजॉल्व करता हूं। Then this is B vector. Now the components of B will be, this is B cos theta, this is horizontal component, and this is B sin theta, this is vertical component. अब मेरा जो A vector था, वो मेरा A vector कहां था भाई? मेरा A vector था इस डायरेक्शन में, this is A vector. तो यानी कि अगर मुझे सिंपली vector को रिप्रेजेंट करना है तो भाई मैं एक ही डायरेक्शन के ले लूं, ठीक है ना भाई, 90 डिग्री डायरेक्शन पे क्यों जाऊं, मैं एक ही डायरेक्शन की दोनों चीज। स्केलर का मतलब you are multiplying x with x, you are multiplying y with y. हमने पढ़ा स्केलर, और जहां स्केलर वर्ड का प्रयोग किया गया, यूज किया गया, वहां पे एक चीज तो सीधे शॉर्ट, शॉर्ट शॉर्ट समझते ही हो। क्या समझते हो कि सर यहां पर आपको स्केलर ढंग से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि आप सिर्फ और सिर्फ मीटर को मीटर से गुणा कर सकते हो, किलोमीटर को किलोमीटर से मल्टीप्लीकेशन कर सकते हो, सेंटीमीटर को सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई कर सकते हो। You can't multiply centimetre with KG, you can't multiply, ठीक है, राइट। तो दोनों सेम डायरेक्शन के लिए लिए है ना। तो यानी कि Scalar Product क्या निकला, scalar product is equal to, ठीक है, is equal to, uh, product of one vector and the magnitude of horizontal component, component of another vector या सेकंड vector, ठीक है। सो इट इज बेसिकली क्या निकल के आया मेरे पास, scalar product A vector dot B vector is equal to एक vector और दूसरे vector का horizontal component. So horizontal component of second vector will be B cos theta, ठीक है, इंक्लिनेशन। सो, uh, हमने क्या करा, vector बी को vector ए के ऊपर इंक्लाइंड करके रख दिया, vector B inclined on vector A. This is B cos theta, this B cos theta is inclination, this B cos theta is inclination, inclination of B vector, B vector on A. This is basically the inclination of B vector on A. ठीक है ना। So we can write A vector dot B vector is equals to A dot AB and cos theta. This is simply the definition. So you can now represent in two different manners. One manner is somewhat, uh, वो वाला पहला वाला definition will go with पहला वाला definition, and in second manner we are going with second वाला definition. So now we have lots of examples like instantaneous, uh, हम लोग speed calculation करेंगे, work done करेंगे, force into displacement या force into distance calculate कर रहे हैं. So work done scalar है ना, product, ठीक है। तो ये सारी चीजें we are calculating with the particular this thing, ठीक है। अब बात आती है if some cosine angles will be there. अगर मैंने कहा दिस इज इंपॉर्टेंट, अब इस चैप्टर, इस टॉपिक का सार आ रहा है आपके सामने, क्या आ रहा है, इस टॉपिक का सार निकाल के ला रहा हूं, ठीक है। अगर मैंने कहा if Theta is equals to 0 degree. What does theta is equals to 0 degree means? Theta is equals to 0 degree basically represent this thing. दोनों vector सेम डायरेक्शन में इंक्लिनेशन पर रखे हैं और उनके बीच का एंगल जीरो है। They are overlapping each other like this, ठीक है। Now what will be the effect, वो आओ। थीटा जीरो इसका मतलब कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, यानी कि A vector dot B vector is equals to A B cos zero degree and cos zero degree is one, so A vector dot B vector is equals to A into B. Simple सी बात। इसका मतलब कि अगर मैं दो सेम डायरेक्शन के vectors को मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे पास answer is one. When both the vectors are in same direction, their product is 1, means their direction एक निकल गया। यानी कि we are talking about x comma y comma z, then it is equals to i cap comma j cap comma k cap. यानी कि इसका मतलब हुआ कि अगर मैं i cap dot i cap करूं तो मेरे पास आंसर वन आएगा, मैं क्योंकि मैं सेम डायरेक्शन को मल्टीप्लाई कर रहा हूं। A dot B, A B, both the vectors are in same direction, ठीक है ना, दोनों का direction of inclination of direction एक है, थीटा जीरो है, ठीक है ना, राइट, लंबे समय तक चलेंगे, which is equal to J cap dot J cap is equal to K cap dot K cap. Simple सी भाषा, ठीक है ना। When we are taking cos zero, cos 180 degree, मतलब थीटा 180 डिग्री है, एक vector ऐसे तो दूसरा vector ऐसे, ठीक है ना, राइट, एक vector ऐसे इस डायरेक्शन में तो दूसरा vector इस डायरेक्शन में, सिंपल सी बात है। Theta 180 degree, then 180 is minus one, then A dot B is equals to minus of A B. Simple सी बात है, नेगेटिव आ जाएगा। प्रोडक्ट करने पर वन है बट डायरेक्शन अपोजिट शो करेगा, ठीक है। But this is, this is most important thing, यानी कि स्केलर के अंदर मैं x डॉट x करूं वन आएगा, but what about x dot y, यानी कि मुझसे बोला गया कि आपको if theta is equals to 90 degree, this implies cos 90 is equals to 0, यानी कि एक ये रहा x a vector और एक ये रहा b vector, this is x direction which is i cap and this is y direction which is j cap, और इन दोनों के बीच आपको i dot j करना है, दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है, and when we are multiplying 90 degree तो देखिए a vector dot b vector is equals to A B cos 90 degree is 0, so answer is 0।
तो इसका मतलब अगर आप i cap dot j cap करते हो आपके पास आंसर जीरो आएगा। So when we multiply x with y, we are getting 0. When we multiply x with z, we are getting 0. When we multiply z with x, we are getting 0. यानी कि सेम डायरेक्शन 1 और अपोजिट डायरेक्शन, परपेंडिकुलर डायरेक्शन 0. यानी कि if a vector is perpendicular to b vector implies a vector dot b vector is equals to 0. यानी कि अगर हम परपेंडिकुलर vectors का डॉट प्रोडक्ट करें आंसर 0 आएगा। क्या आएगा? आंसर 0 आ जाएगा। सिंपल सी बात, कहानी खत्म। यानी कि i dot j is equals to 0, तो i dot j is equals to j dot k is equals to k dot i is equals to 0. ठीक है, राइट, आगे समझ में है ना। चलिए तो अब मैं एक चीज कैलकुलेट करता हूं और फॉर्मूला निकालता हूं फाइनल। मैंने कहा मैंने ए vector को, ए vector है, अ, A x I cap plus A y j cap plus A z k cap, and we have another vector as b vector that is equals to b x i cap plus b y j cap plus b z k cap. मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है ना। तो what is a vector dot b vector, मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूं तो a x I cap plus A y j cap plus A z k cap into dot product B x I cap plus B y j cap plus B z k cap. ठीक है, अब हमें पता है कि अगर मैंने इस x को इस बी एक्स से किया तो i dot i 1, so it is a x into b x plus, अब अगर मैंने इसको ए एक्स को बी वाई से किया, देखो क्या आएगा, a x into b y but I cap into dot j cap, and we know this I cap into j cap is 0, तो दिस इज 0, तो पूरा का पूरा ही 0 हो गया ये, तो इतना दिस क्वांटिटी बिकम्स 0, यानी कि ए एक्स बी एक्स, ठीक है, तो मेरे पास फाइनल आंसर में बचेगा a x b x plus a y b y plus a z b z. ये आ गया दो vectors का डॉट प्रोडक्ट।
A dot B, ठीक है। And what is modulus of A? Under root of A x का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर प्लस ए जेड का स्क्वायर, ठीक है। So then what will be the final formula? आओ will work with final formula. Final formula is cos theta is equals to A vector dot B vector upon modulus of A vector into modulus of B vector, ठीक है। So the final answer will be A x B x plus A Y B Y plus A Z B Z upon modulus, uh, under root of A x square plus A Y square plus A Z square plus under root of, sorry, multiply B x square plus B Y square plus B Z square. और सबसे अच्छी बात देखिए, जब आप x को x से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि सपोज करो if we multiply two i cap into three i cap, we are getting six, because i cap into i cap is one and two into three is six. तो ऊपर वाली पूरी quantity, this, this, this quantity only has magnitude, और this itself is a magnitude. So the dot product we are getting is simply a magnitude of a vector, ठीक है, राइट। इसके अलावा कुछ और भी प्रॉपर्टीज हैं, निम्न, अ, निम्नलिखित प्रॉपर्टीज, कुछ और प्रॉपर्टीज हैं, जैसे scalar product is commutative. Commutative का मतलब हुआ कि आप अगर a डॉट b कर रहे हो या फिर आप b डॉट a कर रहे हो, answer will be same. Along with this it is associative and along with that it is distributed as well, ठीक है ना, राइट। तो यानी कि a vector dot b plus c vector is equal to a vector dot b vector plus a vector dot c vector, ठीक है। तो इसके अंदर a dot b is equal to b dot a होगा, तो आप इसको डबल करके लिख सकते हैं, ठीक है ना। कहीं पर भी अगर a डॉट b लिखा है और b डॉट a लिखा है, that is two times of a dot b, मैं ये लिख सकता हूं, दैट इज ऑल करेक्ट, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, because we are talking about scalar, we are not talking about a vector. तो it is somewhat, uh, direction, direction पड़ा है, है ना, मैग्नीट्यूड ही मैग्नीट्यूड पड़ा है।
ठीक है, तो दोस्तों ये हुआ हमारा Scalar Product और Scalar Product से रिलेटेड कंसेप्ट। ठीक है, हमने यहां आज की वीडियो के अंदर कंसेप्ट को समझा कि Scalar Product का कंसेप्ट कैसे किया जाता है, Scalar Product को सॉल्व किया कैसे किया जाता है। ठीक है, अगली वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ इस Scalar Product से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स को लेके आऊंगा and then will work with the vector product and the numericals related to it. ठीक है, राइट। सो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, यहीं पर अल्प विराम लूंगा इस टॉपिक के साथ। कल फिर मिलूंगा आपसे, सॉरी कल ट्वेल्थ क्लास का वीडियो है, हम ऑल्टरनेटिवली इलेवन ट्वेल्थ चलेंगे। ठीक है, राइट। तो कल हमारा ट्वेल्थ क्लास का वीडियो रहेगा और परसों हम आपसे मिलेंगे vectors के साथ, scalar product of the vectors के साथ मिलने वाले हैं। स्केलर है बट है तो vector का प्रोडक्ट। सो दोस्तों जल्दी आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, एक और बेहतरीन टॉपिक के साथ। ठीक है ना, और बेहतरीन तरीके से सॉल्व करेंगे। Till then guys, keep on watching Little Scholars and stay tuned with us. Like, subscribe और शेयर करना नहीं भूलेगा। जल्दी मिलेंगे।